दालों में टेस्टी और मज़ेदार काली मसूर दाल है। इसे भिगो दें, धोकर कुकर में दो तीन चम्मच ऑयल डालकर जीरा लहसुन को भून लें। बारीक कटे हुए प्याज को भी भून लें। एक तेज पत्ता डाल लें, इससे फ्लेवर अच्छा आता। हरी मिर्ची, टमाटर ऐड करें, चार पाँच मिनट तक भूनें, मसाले ऐड करें, हल्दी, धनिया, लाल मिर्च, जीरा पाउडर, गरम मसाला खूब अच्छे से ही भूनना है चार पाँच मिनट तक। मसाले अच्छे भुनने के बाद इसमें दाल ऐड करें और दाल को भी दो तीन मिनट तक भून लें। दाल को भी चार पाँच मिनट तक भूनेंगे तो दाल का फ्लेवर और टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाएगा। एक कप पानी ऐड करें और साथ में कसूरी मेथी, जिससे टेस्ट और फ्लेवर दोनों चीज़ें बढ़ जाती। मिक्स करें, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करें, एक कप पानी और डाल दें और कुकर बंद करें। मीडियम फ्लेम पर दो तीन सीटी आने दें। गैस रिलीज होने पर दाल चेक करें, दाल बहुत अच्छी बनी है। एक चम्मच देसी घी डाल दें और ऊपर से हरा धनिया। दाल बनाने का तरीका अच्छा हो तो दाल टेस्टी बनेगी ही। गर्मा गर्म फुलके के साथ इसे सर्व करें।